अबुबकर शिद्दीग का बुज़र होता है अबुबकर शिद्दीग उन आवास को सुनकर आप अंदर चले जाते हैं अंदर जाकर क्या देखते हैं तो हज़रत बिलार को एक आदमे हाद से पकड़ा हुआ है दूसरा आदमे एक और हाद से पकड़ा हुआ है तीसरा आदमे तो चारों पाचो जो आदमी थे जो दुश्मनान इसलाम थे वो कहते हैं कि यह आदमी को हमें इसलिए मार रहे है ये खाता हमारा है लेकिन जो है कल्मा मुस्तफा का पड़ता है ये खाता हमारा है लेकिन कल्मा मुस्तफा का पड़ता है इसलिए हमारा है ये घुलाम होकर जो है उस आखा का कल्मा पड़ता है तो आप सलल्लाव हदरत अबुबकर सिद्धी कहते हैं कि हम मैं जो है इसे होगे मैं इसे तुम अगर तुम जो भी खियमत बोलेगे मैं से उत्ति जो भी खूबाव में और तूप ब 설 towel कर करकर कहते हैं कि हम जुह है इतनी जिस खियमत बता देंगे इस खुराम की के कोई भी आदमी खुराव को फिर्दम की थाफ़ अ ना त्थ भूरी दियर आप अपने दौलत को खतम कर दिया या यह एक बिलाल को खरीदने की खिमत आप को क्या लगती थी तो हदरत अबुबकर सिद्दीग जो है थोड़ी देर के बाद उसे पूसते हैं कि कितनी खिमत हैं वो लोग जितनी खिमत थी उससे भी डबल डबल खिमत बता देते हैं तो हमने आपके सा look किया है हमने आपके साथ धोका किया है इस खुलाम की इतने अजरत बाद कर देखे का मुभबत आना आपका जवाब सुने हैं थे लोगों तुमने मुझे दोगा नहीं दिया बलकर मैं ने तुमने तो कुछव पैसों के खाटिर दुनिया करीद लिया है मैं बिलाल को खरीदने के खादिर जन्द खरीद ली है आप उसे लेते हैं हदरत बिलाल को लेते हैं आपको चले नहीं आता होगा आपको जो है आपके सर से लेकर पाओं तक लहु लुहाल हो गए थे हैं हदरत अबुबकर सिंदीग कहते हैं हदरत बिलाल कहते हैं क्या आए अबू बकर सिंदीख तुमने मुझे एक आइसान कर लिया इसान